हालो फरेंड आज के इस वीडियो में हमापको यह प्राइब करसकते हैं आज के इस video हम आपको डीटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए आप ए वीडियो का में स्टार्ट कर लेते हैं देखेंगे दोस्तों सबसे बहले तो आपको करना क्या है कि आपके mobile phone का screen card आपको साफ करके इसे आपको चेक कर लेना है है कहीं से टूटा हुआ या चटका थो और यह और जिससे आपको अपने स्क्रीन काण सम्ते को सव्ध्या कर सकते हैज अगर आपके mobile phone के hardware में कोई दिक्कत है और जिससे auto touch की problem आ रही है तो आप इसका solution में आपको वीडियो के end में बताऊंगा ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आपको अगला process करना क्या है कि आपको एक बार अपने mobile phone को restart करना है ठीक है तो इससे आपका mobile phone जो automatic switch off हो जाएगा फिर इसके बाद switch on हो जाएगा थोड़े दिर में ठीक हो जाती है तो यहां पर restart करने से क्या होता है कि हमारे mobile phone के Android system में कोई छोटी मोटी कमी आ जाती है जैसे कि mobile phone हैंग करता है हमारे mobile phone में auto touch की problem आ जाती है network की दिक्कत हो थी ऐसी बह आपको mobile phone का software जो है वो updated है या नहीं है आपको यह update अगर नहीं है तो कैसे करेंगे और update है यह चेक कैसे करना है यह आपको समझाता हूं आप्डेट का इस पेज में अगर कोई भी अपडेट पर अप्डेट का तैब कर देना है इससे क्या होगा कि आपका system mobile phone ओने लग जाए सिस्टम अपडेट होने कि 5-10 प्रोसेस आपको complete होने इसके अंदर आपको जो है नीचे की साइड यह option मिलता है SIM card and mobile network का इसे select करना है इसके अंदर आपको नीचे की साइड यह और दो option मिलते है SIM 1, SIM 2 जिसमें आपकी SIM लगी हुए है वो आपको select करना है इसके बाद आपको जो है नीचे की साइड यह option मिलेगा access point name पर tap करना है इसके बाद यह page open होगा इस page में आपको सबसे ओपर यह option पर tap करना है तो आपको एक छोटा page open होगा reset to default का इसे tap करना है तो आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा reset default APN setting reset कर देंगे तो आपकी auto touch की problem जो है वो खतम हो जाएगी अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला process करना है क्या है कि आपको अपने mobile phone को reset कर देना है reset कैसे करेंगे आपको mobile phone का setting page open करना है सबसे नीचे जो औप्शन मिलेगा system का system पर select करना है इसके अंदर आपको जो है निचे की side option मिलेगा reset करना है इसके अंदर आपको नीचे की साइड या उप्शन मिलेगा इरे जोल डेटा का इसे आपको टैप करना है इससे आपका फोन रिसेट हो जाएगा और आपकी ऑटो टच की समस्या खतम हो जाएगी ठीक है और दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है देखे पर सेलेक्ट करने से पहले नहीं तो वह सारा सारा डेटा डिलीट हो जाएगा और आप उसे बात में रिकवर नहीं कर पाएंगे और आपकी जीमेल आइडी फोन की और उसका पासवर्ट आपको लिग के रख लेना है ताकि आप जीमेल आइडी को बात में दुबारा से लॉ आपडेट नहीं है तो जिस अप का अपडेट आया होगा तो उन अपको आपको अपडेट कर लेना है Ğाए अब दोस्तों यहां पर जितने भी आपको प्रोशसस बसक्राइब नहीं होती है तो आपको क्या हो सकता है कि आपके मुवाइल फोन के हाड़्वेर में कोई दिक् है और सर्वी सेंटर में अपने फोन को दिखा देना कि मेरे फोन में जो आपकी प्रॉलम का स्वल्यूशन आपको दे दिंगे तो यह मैंने आपको दो तरीके बता दिये आपकी प्रोल्म को सॉल्व करने के पहले तो यह